मेरे प्रिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, नमस्कार। आज मैं फिर एक बार आपको सुनाने आया हूँ Ladakh की मन की बात। पिछले बारी मैंने जनवरी के महीने में Ladakh की मन की बात आपको सुनाया था खारदोंगला के ऊंचाइयों से, जो कि मशहूर है अपने प्राकृतिक ग्लेशियर्स के लिए। और आज मैं जहां से आपको संबोधित कर रहा हूं, ये भी ग्लेशियर्स हैं, मगर ये अपने आप में और भी अनोखे ग्लेशियर्स हैं, क्योंकि ये मानव निर्मित हैं, कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल ग्लेशियर्स या आइस स्तूपास हैं। और इन्हें बनाया है कुलुम गांव के किसानों ने मिलकर हमारी संस्था के मदद से। और अभी जून महीने का मध्य है और ये अभी काफ़ी बड़ा और बरकरार है और बूंद बूंद कर इसका पानी गर्मियों में पिघलता है और पिघल कर धारा की प्रवाह को बढ़ाता हुआ नीचे गांव तक पहुंच जाता है और ज़मीन में ग्राउंड वाटर को भी रिचार्ज करता है, जिससे कि अब बोरवेल चलने लगे हैं। मैं आज चौदह हज़ार फुट की इस ऊंचाई पर इस आर्टिफिशियल ग्लेशियर के साए में आपको Ladakh की मन की बात सुनाते हुए कोई मांग करने या शिकायत करने नहीं आया हूं, बल्कि इस बार मैं आपको और सरकार को धन्यवाद करने आया हूं, क्योंकि पिछले बार जब हमने आपसे मांग की थी कि Ladakh के पर्वतों को, यहाँ के ग्लेशियर्स को, यहाँ के प्रकृति को बचाने के लिए संरक्षण जो कि भारतीय संविधान में निहित है, उसके अनुसार छठवें शेड्यूल में Ladakh के जनजातीय क्षेत्र को संरक्षण दिया जाए। और इस संवैधानिक संरक्षण का आश्वासन बल्कि वचन खुद सरकार ने, सरकार के विभिन्न मंत्रियों और मंत्रालयों ने अलग-अलग समय पर दिया था। बल्कि दो महत्वपूर्ण चुनावों में तो इसे लिखित में घोषणा पत्र यानी कि मैनिफेस्टो में भी लोगों के सामने रखा गया था। और इसके लिए जनवरी के महीने में मैं ही नहीं बल्कि Ladakh के अनेक गांवों से लोगों ने, और वही नहीं भारत के अलग-अलग प्रांतों से, प्रदेशों से लोगों ने मांग की थी कि सरकार अपना वचन पूरा करे। आपकी सरकार में देर ज़रूर है क्योंकि छः महीने बीते मगर अंधेर नहीं है। आज से दो हफ्ते पहले हमारे नेताओं को आपके सरकार की तरफ से न्योता आया कि वो दिल्ली में सरकार से बातचीत करे और ये बातचीत 19 जून से शुरू होने वाली है। तो इसके लिए मैं आपको Ladakh के सभी लोगों की तरफ से, बल्कि Ladakh के ग्लेशियर्स, Ladakh के जीव जंतु, पशु पक्षी सब की तरफ से धन्यवाद करना चाहता हूं और उम्मीद करते हैं कि ये बातचीत बहुत ही सार्थक होगी। दोनों पक्षों के लिए दुआ करते हैं कि हमारे नेता और भारत सरकार के प्रतिनिधि दोनों में बहुत ही सफल बातचीत हो। यूँ तो जैसे मैंने कहा कि मेरा जो अनशन था 10 दिन का, 26 मई से शुरू होने वाला था, उसे स्थगित किया क्योंकि हमारे नेताओं को न्योता आया केंद्र सरकार की तरफ से बातचीत के लिए। मगर फिर सोचने लगा तो लगा कि ये अनशन सिर्फ एक मांग करने के लिए नहीं होनी चाहिए, बल्कि अब ये अनशन होनी चाहिए तो एक प्रार्थना के रूप में या कि शुभकामना के रूप में होनी चाहिए। प्रार्थना ये कि हमारे नेता और जो सरकार के प्रतिनिधि हैं उनमें बहुत ही सफल वार्तालाप हो, खुले दिल से, प्यार मोहब्बत से वार्तालाप हो। और दूसरी बात, एक और कारण भी है मेरे अनशन का। जब मैंने सर्दियों में की थी तब भी मेरे दो कारण थे, दूसरे पर ख़ास लोगों का ध्यान नहीं गया। The second agenda of my peaceful climate fast to demand or appeal from all the citizens of Ladakh, of the whole country, India and the world to use this day, 26 January, as a climate fast day. You all can pledge to change your lifestyles. संरक्षण सिर्फ सरकार से उम्मीद नहीं कर सकते हैं जब तक लोगों में परिवर्तन ना हो, उनके जीवन शैली में परिवर्तन ना हो। तो मैंने अपील ये भी की थी कि जो नागरिक हैं, वो चाहे फिर Ladakh के हों या फिर विश्व के, वो अपने जीवन शैली में जब तक परिवर्तन नहीं लाएंगे तब तक ज़्यादा कुछ बदलेगा नहीं, सिर्फ सरकार से मांग करने पर। इस दूसरे मुद्दे को समझाने के लिए मैं आपको फिर दिखाना चाहूँगा कुलुम गांव का बनाया हुआ ये मानव निर्मित ग्लेशियर, आर्टिफिशियल ग्लेशियर। कुलुम गांव की कहानी बहुत ही हैरान कुन है। ये एक अजूबे से कम नहीं है। 2010 में जब Ladakh में भारी प्राकृतिक आपदा आई थी, जगह-जगह बारिश के कारण बाढ़ आया था, तो इस गांव में एक इतना बदलाव आया प्राकृतिक कि उसके बाद यहाँ के झरने सूख गए, चश्मे सूख गए और ये गांव बिल्कुल बर्बाद हो गया। यहाँ के लोगों को पलायन करना पड़ा, पास के हाईवे और आर्मी कैंप्स में कुली बनकर मजदूरी करना पड़ा, छोटी दुकानें चलाने पड़े।
और इस गांव में हर घर पर लग गया ताला। और जब 2018 में हम यहाँ आए तो ये गांव एक भूतों का गांव, एक घोस्ट विलेज सा बन चुका था। और तब हमारे अल्टरनेटिव यूनिवर्सिटी हयाल के कार्यकर्ताओं ने गांव के कुछ साहसी युवकों के साथ मिलकर आर्टिफिशियल ग्लेशियर्स, आइस स्तूपास बनाना शुरू किया, जिससे धीरे धीरे यहाँ के घाटियों के जो धारा है वो बढ़ने लगा और फिर ज़मीन में भी रिचार्ज होने लगा। और फिर 2021 में पहली बार गांव के कुछ लोगों ने वापस आकर यहाँ पर आलू उगाना शुरू किया। पहली बार 11 साल के बाद उन्होंने 1300 किलो आलू उगाया। अब जब सप्लाई साइड में पानी का प्रवाह बढ़ गया तो हम 2022 में यहाँ के स्थानीय सरकार हिल काउंसिल के एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में गए और उनका सहयोग मांगा पानी के डिमांड साइड को घटाने के लिए, यानी कि ड्रिप इरिगेशन, स्प्रिंकलर इरिगेशन जैसे टेक्नोलॉजीज़ के इस्तेमाल के लिए। और हिल काउंसिल के सरकार ने भरपूर सहयोग दिया और उन्होंने इस गांव में ड्रिप इरिगेशन का एक जाल बिछाया और इस कोलैबोरेशन से फिर हज़ारों किलो सब्जियां उगने लगे, जिन्हें गांव वालों ने इंडियन आर्मी को सप्लाई किया। और अब 2023 में ये फसल तिगना होने की पूरी उम्मीद है। तो कुलुम गांव के बारे में मैं आपको क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि ये जुड़ा है सीधे मेरे अनशन के दूसरे मुद्दे से। अब कुलुम गांव के इस उम्मीद की जो कहानी है उस पर क्या हम गर्व कर सकते हैं? जी नहीं, हमें कुलुम पर कोई गर्व नहीं है, क्योंकि ऐसे समाधान हम कहां-कहां किस-किस गांव में करते रहें। अगर दुनिया के लोग इसी अय्याशी से अपना जीवन बिताते रहे और carbon emission, green house gases बढ़ता जाए, तापमान पहाड़ों में बढ़ता जाए, ग्लेशियर्स पिघलते जाए और हम इंडस्ट्रीज को बढ़ावा देते जाएं, तो ये समाधान नहीं हो सकता है। तो इसलिए मेरे अनशन का हमेशा दूसरा पक्ष रहा है दुनिया के लोगों से, खासकर बड़े-बड़े शहरों के लोगों से, जैसे आप लोगों से अपील करना कि कृपया आप अपने जीवन शैली में बदलाव लाएं और एक सादा जीवन जो कि लो कार्बन हो, जिसमें धुआं नहीं, जिसमें ग्रीन हाउस गैसेस ना हो और धरती का तापमान इस तरह न बदले कि हम पहले क्लाइमेट रेफ्यूजीज बने और उसके बाद आपदा आप पर भी आए। तो हम एक अलार्म की घंटी की तरह दुनिया में एक एसओएस मैसेज दे सकें कि please live simply in the big cities so we in the mountains may simply live. तो जीवन शैली में बदलाव की बात करें तो आप लोगों को ज्ञात होगा कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक आवाज़ दी थी दुनिया भर को कॉप 26 में, मिशन लाइफ के नाम से, यानी कि लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। ये एक अपील है प्रधानमंत्री की तरफ से कि आप अपने जीवन शैली को बदलें, खासकर बड़े-बड़े शहरों में, ताकि ये जो प्राकृतिक आपदा, ये जो जलवायु परिवर्तन आ रहा है, उसे कम किया जाए। ऐसा ही एक संदेश आज से चार साल पहले Ladakh से हमने दी थी, जिसका नाम था I live simply. Today, on the birth anniversary of Mahatma Gandhi, who epitomized simple living, we want to start a global movement starting from the mountains of Ladakh to appeal to the people of the world to please live simply so that we in the mountains may simply live. But how do we reach out to the people of the world? Well, that's where we need your help. We're planning a uniquely innovative crowdfunding campaign where people of the world will contribute not in money. In any case, the planet doesn't need money. It needs changes in lifestyle and behavior. So people can contribute by pledging lifestyle change, and the site will tell them how much worth in dollars or rupees they are contributing. For example, a pledge to not use single-use plastic could amount to a contribution of, say, $1,000. Similarly, other behavior changes like choosing trains instead of flights, stairs instead of elevators, bicycles instead of cars, or a pledge to go vegetarian may amount to $1,000. And planting trees will be evaluated by the site, and a total global contribution will be worked out, which may run into trillions of dollars. तो मैं आप सभी से अपील करता हूं कि आप I live simply dot org platform पर जाएं और अपने प्रतिज्ञाएं ज़रूर करें, यानी कि हम सादा जीवन अपनाएं और इस प्रकृति को, इस धरती को औरों के लिए और आने वाले कल के लिए भी बचाए रखें, संरक्षित रखें। तो इस बार के अनशन में मैं सात दिन या फिर सात लाख लोगों के प्रतिज्ञाएं जो पहली हो जाए तब तक भूखा रहूंगा। तो इसका मतलब है आपके हाथ में है कि आप मुझे सात दिन भूखा रखें या उससे पहले अपने प्रतिज्ञाएं भारी मात्रा में कर कर मुझे आज़ाद करें। मैं चाहूँगा कि हम जीत के निकलें इस चुनौती में और हम में से सात लाख लोग जल्द ही अपने प्रतिज्ञाएं करें जीवन में परिवर्तन लाने का, और फिर मैं अपने काम में जुट सकूं फिर दोबारा से शिक्षा में, पर्यावरण के कामों में। और इन्हीं उम्मीदों के साथ मैं आपसे, विश्व के सभी लोगों से और विश्व के एक बहुत ही बड़े क्लाइमेट वॉरियर प्रधानमंत्री जी से विदा लेता हूँ। जय हिंद।